हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग और स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को लाइव angel one app से ऑप्शंस ट्रेडिंग करके दिखाने वाला हूं और किस टाइप से यहां प्रॉफिट एंड लॉस होता है ये सारा कुछ भी आज के वीडियो पे मैं आप लोगों को समझाने वाला हूं। ओके, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो पे आप लोगों को अंत तक बने रहना है। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, मोस्टली जो लोग हैं इंडिया पे निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी पे ऑप्शंस ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं। तो हम भी क्या करेंगे, बैंक निफ्टी पे ऑप्शंस ट्रेडिंग करेंगे। तो आप देख पा रहे हैं टॉप पे आपको निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी का ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, तो अभी हम क्या कर रहे हैं, बैंक निफ्टी पे option trading कर रहे हैं। तो हम सिंपल बैंक निफ्टी के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। ये हमने बैंक निफ्टी के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। उसके बाद आप नीचे पे देखेंगे तो आपको चार्ट्स और ऑप्शन चेन का ऑप्शंस आपको दिखाई देगा। ओके, तो आप क्या करेंगे, सिंपल ऑप्शन चेन के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप अपने कैपिटल के हिसाब से यहाँ जो भी प्रीमियम पे, जो भी स्ट्राइक प्राइस पे आपको ट्रेड करना है आप कर सकते हैं। ओके गाइस, तो अभी हम जो है सी बाय करना चाहते हैं। देखिए ऊपर पे आपको कॉल और पुट का ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा होगा। तो कॉल यानी कि सी और पी यानी कि पुट। ओके, तो अभी हम क्या कर रहे हैं, कॉल बाय करना चाहते हैं। अभी हमको ऐसा लग रहा है मार्केट हमारा ऊपर जाना चाहती है। ओके, तो हम क्या करेंगे, कॉल बाय करेंगे। हम जो है 45,900 के स्ट्राइक प्राइस को बाय करेंगे गाइस। ठीक है, तो हम ये 45,900 के कॉल को बाय करेंगे। तो हमने ये सिंपल क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद गाइस हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो चूंकि हम एक ऑप्शंस बायर हैं तो हम क्या करेंगे, हमेशा बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। ठीक है, ये हमने बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। उसके बाद देखिए आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, कैरी फॉरवर्ड और इंट्राडे। तो चूंकि हम इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, सेम डे बाय करना चाहते हैं और सेम डे यहाँ से एग्जिट होना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, सिंपल इंट्राडे के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। और अभी हम चीज़ें सीख रहे हैं इसलिए हम क्या करेंगे, एक लॉट बाय करेंगे। ओके, अभी हम चीज़ें सीख रहे हैं। ठीक है, अभी इस डीमैट अकाउंट पे लगभग तैंतीस हज़ार रुपये है और अभी मेरा मार्जिन जो ब्लॉक हो रहा है वो लगभग साढ़े चार हज़ार रुपये का हो रहा है। ओके, तो ज़रूरी नहीं है आप लोगों का साढ़े चार हज़ार का ही कैपिटल ब्लॉक होगा, आपके प्रीमियम के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि मेरे प्रीमियम का प्राइस देखिए ऊपर दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी रुपये चल रहा है। ओके, अगर आप और छोटे वाले प्रीमियम पे जाएंगे ना, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, तो आप लोगों का कैपिटल जो है कम ब्लॉक होगा। जैसे कि आप ये छियालीस हज़ार चार सौ वाले स्ट्राइक प्राइस पर जाएंगे जिसका प्रीमियम चल रहा है उनचालीस रुपये, तो आप इसको क्लिक करेंगे ना तो यहाँ आपको मिनिमम कैपिटल लगेगा। जैसे कि यहाँ एक लॉट मैंने ऐड कर दिया, अब ये देखिए छः सौ छः रुपये पे आप एक लॉट यहाँ बाय कर सकते हैं। ओके, तो समझ आ गया होगा कि आप मिनिमम कैपिटल के साथ भी ऑप्शंस पे अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं। ओके, तो मैं थोड़ा सा बड़े प्रीमियम पे ट्रेड करना चाहता हूँ, तो मैं वही आपको बताया 260 270 वाले प्रीमियम पे ट्रेड करना चाहता हूँ। तो ये मैंने क्लिक किया, बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। ओके, अब यहाँ नंबर ऑफ लॉट मैं ऐड कर दूंगा। उसके बाद गाइस आपका यहाँ प्राइस दिखाई दे रहा होगा, लिमिट और मार्केट। ओके, तो आप जो है अपने हिसाब से लिमिट या मार्केट प्राइस ऐड कर सकते हैं और ट्रेड कर सकते हैं। अगर आप लिमिट का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आप अपने प्राइस पे ट्रेड करेंगे, और अगर आप मार्केट का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आप क्या करेंगे, मार्केट प्राइस पे एंट्री करेंगे। ओके, तो अभी हम ना दो मिनट वेट करते हैं गाइस, हमारा एक रेंज है और वो रेंज ब्रेकआउट होगा तो हम लोग ट्रेड करेंगे। ओके, अभी मार्केट हल्का सा नीचे गिरने की कोशिश कर रहा है तो अभी हम ट्रेड नहीं करेंगे, थोड़ा सा एक से दो मिनट रुकते हैं, उसके बाद हम ट्रेड करते हैं। ओके, और देखिए गाइस मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ एक लॉट के साथ ट्रेड नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ तीन लॉट के साथ ट्रेड कर रहा हूँ। ठीक है, तो मेरा कैपिटल थोड़ा सा और ज़्यादा लगने वाला है। देखिए बारह तेरह हज़ार का मेरा कैपिटल लगने वाला है। अब मैं क्या करूँगा, सिंपल बाय के ऑप्शंस को क्लिक करूँगा, कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक करूँगा। ओके, मेरा ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो चुका है। मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कहाँ पे हुआ है। ये पोर्टफोलियो पे आऊँगा और ये ऑर्डर को क्लिक करूंगा। ये देखिए अभी एंट्री किए और हमको तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये का प्रॉफिट भी दिख रहा है। ओके, तो ये इस टाइप से ऑप्शंस पे आप अनलिमिटेड पैसा भी बना सकते हैं और अनलिमिटेड आपको लॉस भी हो सकता है। अब देखिए हमको साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये का तुरंत हमको लॉस भी दिखाई दे रहा है गाइस। तो वही मैंने आपको बताया कि आप यहाँ से अनलिमिटेड पैसा भी बना सकते हैं और अनलिमिटेड आप लॉस भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से आपको option trading करना होता है। ठीक है, देखिए देखते ही देखते हमको लगभग साढ़े नौ सौ, एक हज़ार रुपये का लॉस भी हो गया गाइस। देखिए तो देखिए हमने दो सौ पंचानवे के रेंज पे एंट्री किया था और अभी इसका प्राइस चल रहा है दो सौ अठहत्तर रुपये, दो सौ तिहत्तर रुपये, दो सौ पचहत्तर रुपये, इसलिए हमको थोड़ा सा लॉस भी हो गया गाइस। ओके, देखते हैं थोड़ा सा अभी हमारा जो लॉस है वो लगभग पंद्रह सौ रुपये का लॉस लेना है हमको। ओके, तो ये मे बी ये होने वाला ही है क्योंकि हमारा जो एंट्री पॉइंट है वो थोड़ा सा गलत हो गया। तो चलिए अब हम एग्जिट कर जाते हैं। ये मार्केट को क्लिक करना है एंड आप तुरंत यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। और ये देखिए हम एग्जिट हो गए एंड हमको यहाँ लगभग लगभग पंद्रह सौ सत्तर रुपये का लॉस भी हो गया। कोई बात नहीं गाइस, हमने कल तैंतीस रुपये बनाया था, आज पंद्रह सौ रुपये का लॉस हो गया, कोई बात नहीं। ओके, तो इस टाइप से आप option trading करेंगे और लॉस भी होता है यहाँ लिमिटेड और आप पैसा भी बना सकते हैं। ठीक है, तो गाइस मैंने अगेन रिट्रेड लिया था और आप देख पा रहे हैं जो मेरा चौदह पंद्रह सौ का जो लॉस था वो कवर हो गया और मुझे फिर से ये प्रॉफिट दिखना शुरू हो चुका है। तो मैंने जैसे कि आपको बताया कि आप एकदम सही रेंज पे अगर आप ट्रेड करेंगे तो आप अच्छा यहाँ से पैसा बना सकते हैं, ठीक है। देखिए मुझे लगभग सोलह सौ रुपये का लॉस हुआ था, अब वो लॉस कवर हो गया। अब मुझे यहाँ से लगभग ढाई तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये का प्रॉफिट भी दिख रहा है। मैंने एक और आईडी से ट्रेड किया है, वो भी दिखा देता हूँ उसमें क्या चल रहा है। इसमें भी लगभग दो सौ ढाई सौ समथिंग का प्रॉफिट चल रहा है गाइस, ये आप देख पा रहे हैं तीन सौ छः रुपये का, ओके। और इस पर कितना चल रहा है, इस पर साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। तो बस गाइस यही ऑप्शंस है ना, थोड़ा सा केयरफुली आपको ट्रेड करना होता है। अगर केयरफुली ट्रेड करेंगे तो आप यहाँ से बड़ा पैसा बना सकते हैं। देखिए हज़ार रुपये का भी प्रॉफिट दिख रहा था, ठीक है। अब जैसे कि आपको प्रॉफिट बुक करना है, है ना, तो आपको क्या करना है, जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलते रहेगा उसी को आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एग्जिट के ऑप्शन में आना है। एग्जिट के ऑप्शन में आने के बाद मार्केट को क्लिक करना है, बस एग्जिट। देखिए आपको बारह बारह सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया ये, ठीक है। इस टाइप से आपको प्रॉफिट होता है। एंड इसका भी प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। इस पर कितना कितना चल रहा है, पाँच सौ सत्तर, साढ़े पाँच सौ, ठीक है। तो इसको भी फटाक से ये एग्जिट कर देते हैं मार्केट प्राइस पे आकर के। ये देखिए ये भी एग्जिट, दोनों पे हमको कुछ कुछ प्रॉफिट हो गया। इस पर पाँच सौ चौरानवे का, इस पर हमको प्रॉफिट हुआ लगभग बारह सौ सत्तर रुपये का गाइस। तो ये है ऑप्शन, थोड़ा सा आपको जिगर के साथ ट्रेड करना है, है ना। ऐसा नहीं कि लॉस हो गया तो एकदम से आप लोग हेडेक में आ जाएंगे, ऐसा नहीं। वापस आपको मौका देगी मार्केट, मौकों को भुनाना है और वापस से आपको ट्रेड करने आना है, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा ट्रिक है option trading करना का और पैसा बनाने का। और भी मुझे मौका मिलेगा तो मैं और ट्रेड करूँगा गाइस, ठीक है।